है यह जो चीज है ना रोड का यह जो चीज है न वाई बहुत ही खतर्ना आगे यह आपका गाड़ी का पूरा जो है न है तो हलो गाईज वेलकम बैक तो मैं यूटुब चैनल मैं सर्गम सिंग आप सब का स्वागत करता हूं अपने चैनल सर्गम लोग व्लागिंग फूल आफ रोडिंग देखरो गाइस एक गाउं से हो रहा है और भी हम लोग गाउं से होते हुए जार एक जगह पे सब्सक्राइब एक चैनली मुझे टाइम नहीं तो आज वाई इंट्रो इदर से सूट कर रहे हैं सो कोई नहीं तो एक बार बढ़ों को साथियों को हलो एंड छोटों को हर हर महादेव सो कैसे आप लोग उमीद करते हैं आप सब भी अच्छो हैंगे यह कोई गाउं है तो यह कोई गाउं है मुझे नहीं पता यह कौन सा गाउं है एंड आज का जो राइड होने वाला है नबे से सौ किले मिटर का राइड होने है एंड अभी हम औरंगाबाद में नहीं है औरंगाबाद से साथ किले मिटर साइड में आ चुके हैं तो वहीं से आज अभी इंट्रो सूट कर रहे हम फाइनली हम लोग हाईवे में मिल गया है आगे हमारे हाईवे सामने अगा पीछा बहुत ही घाटिया रोड था सब्सक्राइब करें हैं अपना यह हाईवे एंड यहां से हमें अभी जाना है 90 किलो मीटर दस किलो मीटर अभी हम लोग चल चुके हैं अब लोग वीडियो प्यासी कंट्रीव बने रहिए एंड वीडियो का अनन्द उठाइए एंड प्लीज वीडियो को स्कीप नहीं करिएगा सो चला जाए आगे बहुकाल के साथ फुल तबाही फुल पावर एंड फुल जोस के साथ अब आप ना सारे राइडर एक साथ तरसे अब आज फुल तबाही वह उने वाला गाई फुल तबाही तो फुल तबाही तो अब काफी मजा भी आ राइड करके भाई साथ एक नम्बर अब यह जो चीज है ना रोड के यह जो चीज है ना भाई बहुत ही खतर्माग है यह आपका गाड़ी का पुरा जो है ना सिस्टम में ही लागे रख देता वाई पुरा पका गाड़ी अन्दालेंस होने का चांच होता इस पर तो राम से चले अब हम पहुंच चुके हैं कुद्रा एंड यहां से में लेना है लेफ्ट अभी हम हाईवे छोड़ रहे हैं एंड इस रूट भी हमेल रहे हैं कि अग्वाई लोग अपने साथ यह हमारे विखाश ची वाई इनका एक्जास्ट एकडम एक नमबर लगता वाई वाई का एक नमबर फुल पावर तवाई वाई इनका एक्जास्ट आपको अगर सुनना है तो बताते हैं कि देख रहे हो गाई इस कितना खतरना का वास्ता एक नमबर मजा आता है वाई संके हम लोग अभी पहुंच चुके हैं भभुवा बभुवा बभुवा बजार यह है बभुवा का मार्गड भाई आई कॉन सा दुनिया में चल रहा है वह बंदा देख रहा है उदर चल रहा है इदर फुल पावर के साथ दम भाई महाल बनाते हुए फुल पावर गाईस फुल पावर आई पूरा बभुवा में तहलका मचाते हुए जाहर है भाई यह लोग कि अगर्ण ने आज सुवह अधोर कि अधना दूम्स फुलिप कर वा रहे हैं एंड फिलप करा के फिर मिलते हैं आगे फिलप करा के वूल लोग बौड रहे हैं अगे एंड फिल आगे अभी थोड़ा आगे वो लोग पहुंच गहे हैं अभी फ्यूल ले रहे थे अपना गाड़ी का अभी पागल वागल हो गया वाइज यह जो आप रूट देख रहो ने कितना प्यारा रूट है कितना मस्त रो रास्ता अब एक नंबर रोड यह एंड सामने भाई साहब पूरा पहाड है अपको सामने दिख रहा ना पूरा पहाड एंड मुझे ऐसा लगता है कि सायद उसी प करते करते थक जोग है भाई यह अपनी धन्नु भाई साहब एक नंबर गाड़ी है भाई एक तो साथ सिसी की गाड़ी है एनेस लेक नंबर एक नंबर एक नंबर चीज है भाई कि अपाई यू लोग मंदेश्वरी भावानी मंदिर पहुच गये हैं यह है मंदेश्वरी जाने का रास्ता एंड हमें भी उदर ही जाना है एसे में जाना है आए जय है मतरानी पहाड़ी पाड़ा भाई अभी जैसा है न कि भी भूख लगा हुआ है सारे लोको क्यों कि सुबस हम लोग कोई खाये नहीं अभी खाना अब भी तक भाई नास्ता भी नहीं किया बस चाय पीके निगले भाई बस भाई सोच रहे एंटाइम और भाई तीन बच्चु का है पाई सोच रहे की कही होटल मिले तो पहले खाते हैं पहले पेट पूझा फिर काम दुझा एस चलते हैं रेश्टों में कुछ खाते हैं भाई भूख लगा हुए तेजी से हम लोग अभी होटल से खा करके इसी रेस्टरिन से खा, बिनिगल रहे हैं जा रहे है मुंदस्वरी सब्सक्राइब हुआ है कि अभी हम लोग जाने वाले हैं मुंदस्वरी वहीं पर गूमेंगे उसी को एक्सेटॉर करेंगे क्योंकि अभी भाई जो जिस लोकेशन पर जाना था भाई वह भी और यहां से 60 किलमेटर दूर है तो क्योंकि अभी टाइम हो चुगाएगा जाते जाते पुरा साम हो जागा तो फिर ब्लॉग भी कुछ नहीं सूट हो पाएगा सब लोग मंदसवरी पेही हैं मंदसवरी में है सोब い चलिए मनदसवरी गूंते हैं वहीं चलते हैं और वहाई लाए मजा तो है काफी नद अभी रहा है यह वह जाने कि वाले हैंำ कर पहाड के उपर में मंदिर के पास चार गाड़ी है चालिस रुप्या है जार पर्ची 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 एंद इसके बाद चल रहे आगे पहाड पर जाना भाई उपर बाइक से ही तो काफी मज़ा आने वाला है और भाई अभी तक मैं भी कभी गया नहीं वहाँ पर तो no idea और नहीं कोई experience है भाई उपर में क्या है कैसे है बड़ सुने कि भाई काफी बढ़िया जगह है और यह देखरो अब पुरा जंगल वाला रास्ता है भाई फूल उपर चड़ना पहाड पे तो मजा रहा है भाई मजा रहा है और भाई क्यों चला रहा है गाड़ी लुए ओफ रोड़िंग पहाड वाला टास्ता पत्थर का स्वरी अप्थर का रास्ता है भाई में टाइव पैदल भी जा सकते हैं वे लोग जा रहे हैं अवसे और आपके पास अगर प्रस्नल गाड़ी अट अपकर अब प्रस्ट्व याड़ी से भी जा सकते हो संभल के बहा ही संभल के कतरना कतरना भाई मोड है अचली ये ग्राटी टाइब का लग रहा है लग क्या रहा है वही है ही लुआ है भाई एक नंबर जगा लगा रहा है एक नंबर यह हम पहुच चुके है इतने उपर अब देख लोग इस तो पर आचुके हैं अभी अभी हमें और जाना उपर वाई इन से धेड़ी किलो मेटर भी और उपर जाना है तो यहां पर थोड़ा बाख लगा पोड़ो शूट और इसके बाद फिर बढ़ेंगे आगे मन्जिल की ओर अब तेरी तो लगता है कि फाइनली हम लोग उपर पहुंचने वाले हैं गाइस चलते उपर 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 तो बहुत चुके हैं अपना गाड़ी धरी लग रहा है वाई तो अपना गाड़ी को करते हैं यहीं पर पार्क और चलते हैं अब उपर गोमने कोमने सुगाई जब लोग चाड़ रहें अभी उपर यह सीड़ी एंड इसी सीड़ी से में जाना है उपर सुच्छा लिए यह हमारे सारे भाई लोग एंड दो तीन जन पीछे ही अभी आ रहे हैं सुभाई लोग फाइनली हम पहुच चुके हैं पहाड के उपर में मंदिर के पास एंड यह हमारे सारे राइडर भाई लोग साथ में रहाए तो कर दिजिए ब्रोग का अंग थो कि I heb उस्सकेस हैं में में बढब यही है में टेमपल महता दरानिका कि भाई बीना स्टार्ट किये हुए अपना गाड़ी चल रहा है नीचे देख रोगाई किता स्वीड होगा भाई धीरे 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 कि इसी के साथ आज का व्लॉग यहीं तक फिर मिलते हैं एक प्यारा सा राइड एक अच्छा सा राइड पर प्लीज आपको भी पता है ना क्या करना है वीडियो को लाइक करना है चैनल को हमारे सब्सक्राइब करना है इस्टाग्राम पर अभी तक फॉलो नहीं किया हो तो जाकर के डिस्क्रिप्शन में लिंक होगा जाकर के फॉलो कर लिजगा तो पस आज के लिए पना ही तो टेक क्यार यूर और यूर फैमिली और भी सेफ गाईज और सेफ ड्राइव अलवेज तो बाबाए